कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
ctet के इस बैच में एनवायरनमेंट की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। कल की कक्षा में हम एनिमल्स को देखे थे, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक महत्वपूर्ण विषय था। साथ ही आपके एग्जाम में जितने भी एनिमल्स से सवाल बन सकते थे वो सभी टॉपिक्स को हम कवर चुक-, कर चुके हैं। जितने भी एनिमल्स पूछे जाते हैं वो सभी हम देख चुके हैं। आप प्रीवियस ईयर उठाकर देखिएगा, वहां से जितने भी एनिमल्स आपने देखा है वो सवाल वहां से बनते हैं। आज जो हमारा टॉपिक होगा वो पक्षियों पर होगा, birds पर होगा। birds जो अपने आप में ये भी एक महत्वपूर्ण विषय कह सकते हैं। यहाँ से भी ctet हर साल कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में सवाल उठाता है। तो birds में एक एक करके सभी birds को पढ़ने से पहले हम समझेंगे कि आखिर, आखिर ये जो पक्षियां हैं इनकी पूर्वज कौन है। ये एक आपके लिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन हो सकता है, साथ ही इंटरेस्टिंग हो सकता है। अगर हम बात करें इनके पूर्वज की, तो इनके जो पूर्वज हैं वो डायनासोर है। जी हाँ साथियों, जो प-, अ, पक्षियां हैं आपकी, इनके डायनासोर पूर्वज हैं। साथ ही आप सोच रहे होंगे पूर्वज कैसे, तो हम बात करें तो जो डायनासोर थे जो कई सालों पहले क्या हो चुके हैं, विलुप्त हो चुके हैं, जो अभी की दुनिया में नहीं है, ये भी हमारे सामान्य दुनिया की तरह यहाँ सरवाइव किया करते थे। किंतु किसी कारणवश जो डायनासोर थे, जो अभी वर्तमान की पक्षियों का ही रूप है, वो किसी कारण से इस वातावरण में सरवाइव नहीं कर पाए और वे विलुप्त हो गए। उसका एक कारण और था, कहा जाता है कि एक उल्का पिंड पृथ्वी से टकराया और इतना भयंकर विस्फोटक हुआ कि सभी जो डायनासोर थे वो नष्ट हो गए। ये कई सालों पहले की बात है, छह दशमलव पांच करोड़ वर्ष माना जाता है। तो ये सब बात की बात है, किंतु हमारा उद्देश्य अभी ये जानना है कि जो पक्षियां हैं इनके पूर्वज कौन है, डायनासोर है। तो समझेंगे हम कि आज की जो पक्षियां हैं उनका जो पूर्वज है वो डायनासोर ही है, या ये कह सकते हैं आज की पक्षियों को डायनासोर का ही अंश माना जाता है। अर्थात डायनासोर पक्षियों के क्या थे, पूर्वज थे। माना जाता है कि डायनासोर की कई हजार प्रजातियां थीं, जिसमें कुछ ऐसे डायनासोर थे जो जमीन पर रेंगते थे, जो आज आप वर्तमान में छिपकली और मगरमच्छ देख रहे हैं ना, ये क्या थे, इनके ये भी आपके जो पूर्वज हैं वो डायनासोर के ही हैं। अर्थात सामान्य शब्दों में कहा जाए तो अभी जो हम छिपकली और मगरमच्छ देख पा रहे हैं वो जमीन में चलने वाले डायनासोर थे। जी हाँ साथियों, साथ ही जो डायनासोर हवा में उड़ते थे, जो उड़ा करते थे, वो अभी के पक्षी हैं। ये अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण बातें हैं। इसलिए कहा जाता है कि जो जमीन में चला करते थे वो हमारे छिपकली और मगरमच्छ के अंश है। साथ ही इनमें से कुछ उड़ने वाले भी डायनासोर थे जो आज के पक्षियों के पूर्वज थे। तो ये था हमारे लिए एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन। अब हम एक एक करके सारे पक्षियों को समझेंगे जहां से ctet के सवाल बनते हैं। ये इमेज के थ्रू आप समझ सकते हैं अभी जो हवा में ये जो आपका डायनासोर उड़ रहा है ये वर्तमान की पक्षी हैं। क्योंकि अभी की जो पक्षी हैं वो इस वातावरण में सरवाइव कर ले रहे हैं, इसलिए अब इनका आकार क्या हो जा रहा है, छोटा हो जा रहा है। और अगर हम इस डायनासोर की बात करें तो ये जमीन पर चलने वाले, जमीन पर के डायनासोर थे। चलिए सबसे पहले अगर हम स्टार्ट करें एक पक्षी से तो ऑल से स्टार्ट करेंगे, उल्लू से स्टार्ट करेंगे। जी हाँ, जो सवाल बनता है उल्लू से बनता है, डायरेक्ट सवाल पूछ देता है कि ऐसी कौन सी पक्षी है जो अपना गर्दन 360 डिग्री में घुमाती है या पूरी तरीके से घुमा लेती है। तो याद रखिएगा ये जो पक्षी है वो है उल्लू। उल्लू आपके सिलेबस में दिया हुआ है, एनसीईआरटी से सवाल बनते हैं। अगर हम उल्लू की बात करें तो जो उल्लू है, ये जो पक्षी है वो अंटार्कटिका को छोड़कर यह विश्व के सभी महाद्वीपों में पाया जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अभी तक तो एग्जामिनर यहाँ से सवाल नहीं किया है, लेकिन आपका टॉपिक उल्लू है तो हो सकता है ये यहाँ से भी सवाल उठा ले अगर इनका नजर इस फैक्ट पर पड़ गया तो। तो ध्यान रखिएगा जो उल्लू है वो अंटार्कटिका को छोड़कर विश्व के सभी महाद्वीपों में पाया जाता है। और हमने क्या देखा, हमने ये भी देखा कि जो उल्लू है वो अपना गर्दन पूरी तरीके से क्या कर लेता है, घुमा लेता है, रोटेट कर लेता है। इसे रात का भी पक्षी कहा जाता है क्योंकि यह एक क्या है, रात्रिचर प्राणी है। यह अपनी गर्दन पूरी तरह अर्थात 360 डिग्री में घुमा लेता है। ये क्लियर हुआ।
साथ ही एक क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, दो पक्षी आपको याद रखना है, मैना और उल्लू में लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं। अगर उल्लू की बात है तो याद रखिएगा उल्लू अपनी गर्दन 360 डिग्री में घुमा लेता है, जबकि जो मैना है वो अपना गर्दन झटके से घुमाती है। जहां पर झटके से गर्दन घुमाने की बात आए वहां पर आपका क्या होगा, मैना होगा, और जहां पर 360 डिग्री या पूरी तरीके से अपना गर्दन घुमाने की बात हो वहां पर उल्लू होगा। तो ये फैक्ट्स आपको याद रखने हैं। उल्लू का वैज्ञानिक नाम स्ट्रिगोफॉर्मिस है, ये याद रखना है आप लोगों को। क्या है इसका वैज्ञानिक नाम? इसका वैज्ञानिक नाम है स्ट्रिगीफॉर्मिस। तो ये है इसका साइंटिफिक नेम। आगे बढ़ते हैं मैना। जी हाँ साथियों, हम बात कर रहे थे अभी जस्ट, हमने समझा कि मैना और उल्लू में क्या फर्क है। तो मैना जो होती है वो अपना गर्दन झटके से घुमाती है, लेकिन जो उल्लू होता है वो क्या करती है, 360 डिग्री में अपना गर्दन घुमाती है। चलिए मैना के बारे में भी कुछ समझते हैं। मैना जो है, जिसे हम कॉमन मैना भी जानते हैं, चूंकि यह मूल रूप से एक दक्षिण एशियाई पक्षी है जो कि ज्यादातर भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश और म्यांमार में पाया जाता है। आप घर के आसपास भी पक्षियों को देखते होंगे, इनमें मैना भी बहुत कॉमन है, लेकिन लगातार रेडिएशन के चलते हम कह सकते हैं कि अब पक्षियों की भी संख्या क्या होती जा रही है, कम होते जा रही है, जो अपने आप में बहुत बड़ी समस्या है। साथ ही अगर हम अगली पॉइंट देखें तो इस पे लिखा है कि मैना अपने गर्दन को झटके से पीछे घुमाती है, जो हम देख चुके हैं। साथ ही मैना के घोंसले की बात करें तो मैना भले अपना घोंसला खुद बनाती है, लेकिन वह अंडा किसी और के घोंसले पे देती है। तो ये इसकी एक क्या है, एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि भले ही मैना अपना घोंसला स्वयं बनाती है, किंतु ये अंडा क्या करती है, किसी और घोंसले में देती है। चलिए आगे बढ़ेंगे। आगे है कि मैना का वैज्ञानिक नाम एक्रीडोथेरस है, अर्थात एक्रीडोथेरस। अब देखिए यहाँ पर वैज्ञानिक नाम क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग, क्योंकि अब आपके एग्जाम का लेवल बढ़ चुका है। आप ठीक है, आप अभी तक पढ़ते आए हैं ये सारी चीजें, आप हर एग्जाम में देखते आ रहे थे ctet का कि मैंने अपना गर्दन झटके से घुमाती है, झटके से घुमाती है, लेकिन अब एग्जामिनर को कुछ नया फैक्ट चाहिए, तो वो भी क्या करेगा, हमारे जो पक्षी हैं, जो birds हैं या कोई सा भी टॉपिक हो उस पर रिसर्च करेगा और उस पर नया क्वेश्चन बनाने की कोशिश करेगा। तो जहां तक हो हम कोशिश ये करें कि जिस टॉपिक से जहां तक क्वेश्चन बन सकता है वो सारे हम क्या करें, उस चीज को हम कवर करते चले। तो आपको उल्लू का भी वैज्ञानिक नाम ध्यान रखना है, मैना का भी वैज्ञानिक नाम ध्यान रखना है। तो ठीक है, तो अगर हम मैना के वैज्ञानिक की बात करें तो मैना का वैज्ञानिक नाम क्या है, एक्रीडोथेरस, एक्रीडोथेरस ट्रिस्टिस। साथ ही यह पहाड़ी मैना का वैज्ञानिक नाम गरसूला है। अगर आपसे पूछे पहाड़ी मैना, आपसे एक सवाल है कि पहाड़ी मैना, इसके बारे में क्या फैक्ट बहुत ज्यादा फेमस है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।
मैना पक्षी के गर्दन और चेहरे का रंग क्या होता है? काला होता है। तो ये इस पक्षी की पहचान है। अगर पहचान ना हो तो आप नोटिस करिएगा कि जो मैना पक्षी होती है उसका जो गर्दन होता है और चेहरा होता है वो काला होता है, साथ ही पूंछ भी जो होता है वो हल्का हल्का क्या होता है, पीछे तरफ काला होता है। अगला जो पक्षी है वो है हमारा रॉबिन पक्षी। ये भी ctet में हम जितने भी अभी पक्षियों को देखे हैं ये सभी ctet के एग्जाम में पूछा गया है। आप प्रीवियस ईयर उठा कर देखेंगे तो यहाँ से सवाल बने हैं। तो अगर हम रॉबिन पक्षी की बात करें तो इसे हम क्या कहते हैं, कलचिड़ी भी कहते हैं। क्या है इसकी विशेषता? तो जो रॉबिन पक्षी है जिसे हम कलचिड़ी भी कहते हैं, यह विश्व के सबसे खूबसूरत एवं आकर्षक पक्षियों में से एक है, जो एक छोटे आकार के साथ ज्यादातर बागों एवं बगीचों में होती है। ये खूबसूरती के कारण क्या होती है, पूरे विश्व भर में फेमस होती है। लेकिन अफसोस कि दिन प्रतिदिन पक्षियां क्या होती जा रही हैं, विलुप्त होती जा रही हैं। आप उनकी संख्या देखेंगे तो एकदम कम होते जा रहा है। पहले हमेशा हमारे घर के आसपास चिड़िया चहकती रहती थी, कबूतर मिल जाया करते थे, बहुत सारी पक्षियां देखने को, गौरैया दिख जाया करती थी, लेकिन अभी कोई पक्षी हमें देखने को नहीं मिल रही है। ये घोंसला बनाते समय टहनी, बाल, रुई आदि का प्रयोग करते हैं। इसकी विशेषता क्या है? आपके जो कलचिड़ी है इसकी विशेषता क्या है घोंसला बनाने में? तो ये घोंसला बनाते समय टहनी, बाल, रुई और उन आदि चीजों का प्रयोग करते हैं जो घोंसला बनाने में क्या करे, मदद करे। तो मुख्य रूप से टहनी, बाल, रुई, ऊन क्या करते हैं, इसका प्रयोग किया जाता है घोंसला बनाने में। इनकी जो चोंच होती है, किनकी, आपकी कलचिड़ी की, तो इनकी जो चोंच होती है वो क्या होती है, अंदर से लाल होती है। बाहर से भले आपको लाल ना दिखे, किंतु अंदर से इनकी चोंच क्या होती है, लाल होती है। रॉबिन्स मुख्य रूप से अपने तेजी से दौड़ने तथा रुकने के आचरण के लिए भी काफी प्रसिद्ध है। तो उनकी प्राथमिक विशेषताओं में से एक है। किस चीज के कारण इनकी प्राथमिक विशेषता देखी जाती है? तो ये जो पक्षी होती हैं ये तेजी से दौड़ने तथा रुकने के कारण इसे प्राथमिक विशेषता कहा जाता है। किसे? हमने जो देखा कलचिड़ी पक्षी की। चलिए अगले पक्षी की हम बात करें तो जो अगला पक्षी है वो क्या है आपका, ये देखने से पहले हम क्या देखेंगे, पहेली देखेंगे। आपके एनसीईआरटी बुक में इस पहेली के बारे में लिखा हुआ है। क्या पहेली है? तो एक ऐसा पक्षी, एक पक्षी ऐसा जिनकी दुम पर हो पैसा, सिर से तक दिखे नीला ही नीला। फिर से मैं रिपीट करूंगी, एक पक्षी ऐसा जिनकी दुम पर पैसा, सिर से, सिर से पैर तक दिखे नीला ही नीला। तो यहाँ पर संकेत क्या दिया है, हमारा राष्ट्रीय पक्षी हमें हिंट कर रहा है। तो क्या है हमारा राष्ट्रीय पक्षी? बिल्कुल जी हाँ साथियों, हमारा राष्ट्रीय पक्षी मोर। यहाँ पर मोर की बात की जा रही है कि ये क्या होता है, ये पक्षी ऐसा होता है जिनका, जिनके दुम पर पैसा, मतलब आप पीछे साइड देखोगे तो ऐसे गोल गोल रहता है ना, तो लगता है कि सिक्का है, पैसा है। साथ ही सिर से पांव तक आप देखेंगे तो नीला ही नीला दिखता है, पंख दिखता है, इनका शरीर नीला रहता है। इसलिए ये पहेली किसके लिए, हमारे राष्ट्रीय पक्षी मोर के लिए। चलिए मोर के बारे में बात करते हैं। मोर एक ऐसा पक्षी जो क्या है, जो जिसका वैज्ञानिक हम, हम क्या कहते हैं, पावे क्रिस्टेस कहते हैं, इसका भी वैज्ञानिक नाम। ये आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, ताकि अब जैसा कि मैंने कहा कि अब एग्जाम का लेवल बढ़ चुका है, अगर एग्जामिनर ने कुछ इस पर रिसर्च किया तो निश्चित रूप से ये आ सकता है। तो हमें क्या रहना है, अलर्ट रहना है। मोर के अद्भुत सुंदरता को देखते हुए ये याद रखना है, मोर के बारे में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है ना, वो क्या है, वो ये है कि मोर की सुंदरता को देखते हुए भारत सरकार ने 26 जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को इसे राष्ट्रीय पक्षी घोषित कर दिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट, एग्जामिनर आपसे डायरेक्ट सवाल कर सकता है कि बताइए कि हमारे राष्ट्रीय पक्षी को राष्ट्रीय पक्षी का दर्जा कब दिया गया, तो ध्यान रखिएगा 26 जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ को इसे राष्ट्रीय पक्षी का दर्जा दिया गया। दुनिया भर में मोर की तीन प्रजाति पाई जाती है, इनमें से दो भारतीय उपमहाद्वीप में मिलने वाला भारतीय मोर और दक्षिण पूर्वी एशिया में मिलने वाला हरा मोर। दो मोर टोटल कितने हो गए, तीन प्रजातियों की बात हुई है, जिसमें दो कौन से हो गए, एक तो आपका नीला मोर हो गया जो कहाँ पाया जाता है, जो भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाता है। साथ ही दक्षिण पूर्वी एशिया में जो मोर मिलता है वो हरे रंग का होता है। और तीसरी जाति की हम बात करें जिसे हम क्या कहते हैं, कांगो मोर, जो कहाँ मिलता है, जो अफ्रीका की कांगो द्रोणी में मिलता है। तो ध्यान रखिएगा मोर की तीन प्रजाति, एक तो हरा मोर, एक नीला मोर और एक कांगो मोर। और इनका जगह भी याद रखिएगा। जगह की अगर हम बात करें, हम फिर से रिपीट करते हैं कि मोर की तीन प्रजातियां होती हैं। सबसे पहला है आपका भारतीय मोर, जो कहाँ पाया जाता है, भारतीय उपमहाद्वीप में पाया जाता है। दूसरा है आपका दक्षिण पूर्वी एशिया में मिलने वाला हरा मोर। और तीसरी मोर की हम बात करें, तीसरी जाति की हम बात करें तो कांगो मोर, जो कहाँ पाया जाता है, अफ्रीका के कांगो द्रोणी में पाया जाता है। तो ये हो गया हमारा एक इम्पोर्टेंट फैक्ट। साथ ही इसे राष्ट्रीय पक्षी का दर्जा कब मिला ये भी आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि सवाल यहाँ से भी बनते हैं। आगे बढ़ेंगे। बसंत गौरी बहुत ज्यादा फेमस होती है ये अपने टुक टुक आवाज के लिए। क्या है इसकी खासियत समझते हैं। तो जो बसंत गौरी है, बसंत गौरी पक्षी पेड़ के तने में गहरा छेद बनाकर उसमें क्या करती है, अंडा देती है। सभी लोग क्या करते हैं, प्रॉपर सामान लाते हैं और घोंसला बनाते हैं, मैक्सिमम जो पक्षियां होती हैं। लेकिन जो बसंत गौरी है वो क्या करती है, पेड़ के तने में गड्ढा बनाती है, टुक टुक करती है अपने चोंच के द्वारा, उसमें गड्ढा बनाती, फिर उसमें क्या करती है, अंडे देती है। साथ ही यह गर्मियों में क्या करती है, टुक टुक करते रहती है। जी हाँ, आप सुनते होंगे, अब तो वैसे आवाज सुनने को नहीं मिलता है, तो आप देखिएगा गर्मी के टाइम पर टुक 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 आवाज आता रहता है। तो क्या करती है पक्षी है, तने पर अपने चोंच के द्वारा गड्ढे बनाते रहती है। कटफोड़वा कठफोड़वा भी एक पक्षी है जो क्या करती है, गौरी की तरह, बसंत गौरी की तरह ही पेड़ के तने में घोंसला बनाती है। याद रखिएगा, बसंत गौरी के अलावा सवाल बनता है कि बसंत गौरी के अलावा ऐसी कौन सी पक्षी है जो पेड़ के तने में घोंसला बनाती है। ध्यान से सुनिएगा क्योंकि टॉपिक के बाद हम लोग इसका क्वेश्चन भी करेंगे अगले नेक्स्ट क्लास में, तो आपको खुद सवाल करना होगा। अगली जो हमारी पक्षी है, ये सारी पक्षियां जो आप पढ़ते आ रहे हो, ये सभी पक्षियां एग्जाम में पूछे गई पक्षियां हैं। ctet के एग्जाम में हर साल यहाँ से सवाल किसी न किसी रूप में पूछा जाता है। अगर हम बात करें अगली पक्षी की तो वो है आपकी दर्जिन चिड़िया। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है दर्जिन चिड़िया। तो ये क्या करेगी, दर्ज, दर्जी लोग क्या करते हैं, सिलने का काम करते हैं। तो निश्चित रूप से कहीं ना कहीं इसका कनेक्शन क्या है, सिलने से है। तो और कुछ नहीं सूझा तो याद रखिएगा, अगर सिलने से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए, अगर आपसे पूछा जाए ऐसी कौन सी पक्षी है जो पत्तियों को सील कर बनाती है घोंसला, तो याद रखिएगा वो कौन है, आपकी दर्जिन चिड़िया है। चलिए इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखते हैं। अगर हम दर्जिन पक्षी की बात करें तो दर्जिन पक्षी का नाम उसकी घोंसले बनाने की बनावट की खास कला के वजह से ही पड़ा है। मतलब ऐसे ही इसका नाम नहीं पड़ा, इसके काम के कारण ही इसका नाम क्या पड़ा है, दर्जिन पक्षी। क्योंकि ये क्या करती है, दर्जन दर्जी का काम करती है, सिलने का काम करती है, इसी कारण से इसे टेलर बर्ड भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि टेलर बर्ड के नाम से जाने जाने वाली पक्षी कौन सी है? तो टेलर बर्ड के जान, नाम से जाने जाने वाली पक्षी कौन है आपकी, दर्जिन पक्षी है। अगला है आपका, यह अपनी नुकीली चोंच से, किससे, अपनी नुकीली चोंच से पत्तों को सील लेती है और उसके बीच में बनी थैली को अंडे देने के लिए तैयार करती है। तो ये क्या है, हमारी जो दर्जिन चिड़िया है उसकी विशेषता है। तो याद रखिएगा, इसके काम के कारण ही इसे क्या कहा जाता है, इसे दर्जिन चिड़िया कहा जाता है। साथ ही यह सीलने का काम करती, इसीलिए इसे टेलर बर्ड भी कहा जाता है। तो ये सवाल आ सकते हैं आपके। अगली जो हमारी पक्षी है कौवा। कौवा से कोई भी अनभिज्ञ नहीं है, सभी आप जानते हैं कि हमारे आसपास जो सबसे ज्यादा कोई पक्षी देखता, देखा जाता है वो आपका कौवा ही है। कौवा अपने आवाज के कारण और अपने रंग के कारण कई लोगों के द्वारा पसंद नहीं किया जाता, क्योंकि इसका आवाज थोड़ा तीखा होता है, कांव कांव करता रहता है। इवन हम लोग घर में भी आपस में जब, अ, झगड़ा होते हैं आपस में भाई बहन या कोई भी, आप लोग मैक्सिमम उसमें देखते होंगे तो लड़ते हैं कि ज़्यादा कांव कांव मत कर, चिल्ला मत, तो इस तरह की चीज़ें, तो इसके आवाज़ से को लोग पसंद नहीं करते। तो ये है हमारा कौवा। कौवा के जैसे ही एक पक्षी और दिखता है, उसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जो पूरी तरीके से काला होता है, साथ ही उसकी आंखें लाल होती हैं। तो ये कौन सा पक्षी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।
चलिए कौवा की विशेषताएं की हम बात करें तो कौवा का वैज्ञानिक नाम कोवर्स है। क्या है इसका नाम? नाम से ही पता चल रहा है, का से कौवा, का से कॉवर्स, तो ये इसका क्या हो गया, साइंटिफिक नेम हो गया। ये अपना घोंसला पेड़ की ऊंची डाल पर बनाती है। ये नॉर्मल कहीं घर या कहीं नीचे टहनियों ये सब जगह छोड़कर क्या करती है, ऊंची जगह पे बनाती है। ऊंची जगह में वो भी कहाँ पर, पेड़ पर। तो ऊंची जगह पर ये क्या करती है, पेड़ की ऊंचाई पर बनाती है, पेड़ की ऊंची डाल पर बनाती है। कौवे के घोंसले में कोयल अंडा देती है, तो ये भी अपने आप में महत्वपूर्ण है। कोयल क्या करती है, कौवा जो घोंसला बनाएगा उसी घोंसले में अपना अंडा देती है, और कौवे को तो चूंकि पता नहीं होता तो वो क्या करता है, अपने अंडे के अलावा जो कोयल का अंडा होता है उसको भी क्या करता है, सेक लेता है। तो ये भी एक क्या है, अपने आप में महत्वपूर्ण विशेषता है। कौवे का जो घोंसला होता है उसके घोंसले में क्या होता है, लोहे के तार और टहनियों का प्रयोग होता है। अर्थात कौवे का जो घोंसला होता है वो लोहे के तार और टहनियों से बना होता है। कौवा बहुत ही बुद्धिमान तथा चतुर पक्षी होता है। आप इसके बारे में स्टोरी भी पढ़े होंगे बचपन में, तो ये भी अपने आप में महत्वपूर्ण है। यह अपने अंडे के साथ साथ कोयल के अंडे को भी क्या करता है, सेता है। तो ये हम देख चुके हैं। चलिए अगली जो पक्षी है वो है वीवर पक्षी। वीवर पक्षी अपने आप में आ, कह सकते हैं एक महत्वपूर्ण पक्षी है जो बहुत कम देखने को मिलती है। पर ये पर अगर हम इसकी विशेषताओं की बात करें तो वीवर पक्षी में देखा जाता है कि ये तरह तरह का घोंसला बनाती है, लेकिन वीवर पक्षी में भी मादा पक्षी घोंसला नहीं बनाती है, नर पक्षी घोंसला बनाता है। तो नर पक्षी जब घोंसला बनाता है तो जो मादा वीवर पक्षी होती है वो सिलेक्ट करती है कि मैं इसमें से किसमें अंडा दूं। तो ये क्या है, अपने आप में वीवर पक्षी की एक विशेषता है। तो समझेंगे कि वीवर पक्षी घोंसला बनाता है, नर पक्षी, याद रखिएगा वीवर पक्षी में भी कौन सा पक्ष, नर पक्ष। तो नर जो है वो घोंसला बनाता है तथा मादा उसी से क्या करती है, उस घोंसले को चुनती है। अब कैसे, अर्थात मादा वीवर पक्षी उन सभी घोंसलों को देखती है जो किसके द्वारा बनाया गया है, नर वीवर पक्षी के द्वारा बनाया गया है। फिर उनमें उनमें से जो भी घोंसला सबसे ज्यादा पसंद आता है उसमें ही ये क्या करती है, अंडे देती है। तो ये क्या हुई, ये वीवर पक्षी की बात हुई। वीवर पक्षी में याद रखिएगा, वीवर पक्षी में जो नर पक्षी है वही घोंसला बनाने का काम करती है, लेकिन जो मादा पक्षी है वो क्या करती है, घोंसले को चुनती है और जो घोंसला अच्छा लगता है उसमें वो अंडे देती है। क्लियर हुआ? अब आगे बढ़ेंगे। अगली जो पक्षी है वो है शक्करखोरा। शक्करखोरा, अब इसके बारे में भी आप यूनिक बातें जानेंगे। क्या है शक्करखोरा, इसको हम समझेंगे कि शक्करखोरा ये भी अपने आप में एक महत्वपूर्ण पक्षियों में से एक है जो हमारे आसपास इलाकों में अब देखने को नहीं मिलती है, क्योंकि ये सब पक्षी क्या हो रहे हैं, हमारे वातावरण से दूर होते जा रहे हैं। हमारी ही दिक्कतों को देखकर, हमारे द्वारा दिक्कतें जो क्रिएट किया जाता है उसी से परेशान होकर। चलिए, समझते हैं ये पक्षी किसी छोटे पेड़ या झाड़ी की डाली पर अपना लटकता हुआ घोंसला बनाती है। यहाँ पर की पॉइंट क्या हुआ आपका? लटकता हुआ घोंसला। डायरेक्ट सवाल बनता है कि लटकता हुआ घोंसला कौन बनाता है, तो याद रखिएगा लटकता हुआ घोंसला कौन बनाता है आपका? शक्कर खोरा। बस उससे ज्यादा कुछ नहीं जानना है। हर पक्षी की अपनी अपनी एक विशेष विशेषता होती है। जैसे इसके पहले आपने कौन सी पक्षी देखा? आपने देखा वीवर पक्षी। तो वीवर पक्षी में इतना याद रखिएगा कि वीवर पक्षी में जो नर पक्ष होता है वो घोंसला बनाता है और मादा क्या करती है, उन घोंसलों को सिलेक्ट करती है जो अच्छा लगता है उसमें अंडा देती है। फिर उसके पहले हमने क्या देखा था? उसके पहले हम देख रहे थे कौवा। कौवा जो होता है वो क्या होता है? बुद्धिमान पक्षी होता है जो पेड़ की ऊंची डाली पर क्या करता है, अपना घोंसला बनाता है। और उसका घोंसला किससे बना होता है? तो लोहे के तार और टहनियों से बना होता है। इसके पहले हमने कौन सा पक्षी देखा था? इसके पहले हम उल्लू देख रहे थे। उल्लू क्या करता है, जो अपना गर्दन, वो एक ऐसा पक्षी जो अपना गर्दन पूरी तरीके से रोटेट कर लेता है थ्री सिक्सटी डिग्री में। साथ ही हमने मैना भी देखा था, मैना क्या करती है, अपने गर्दन को झटके से घुमाती है। तो ये सभी की पॉइंट्स को आपको ध्यान में रखना है। तो अगर हम बात करें किसकी, शक्कर खोरा की, तो ये शक्कर खोरा है वो क्या करता है, लटकता हुआ घोंसला बनाता है, ये याद रखना है आपको। इसका जो घोंसला होता है, किसका घोंसला, शक्कर घो-, शक्कर खोरा का। तो शक्कर खोरा का जो घोंसला होता है वो बाल, मकड़ी का जाली, मतलब दुनिया भर की जो चीजें लगती है ना वो इन्हीं के घोंसले में लगती है। तो क्या-क्या चीजें लगती हैं, तो घोंसला जो होता है इसमें बाल, मकड़ी का जाल, म-, प-, पतली टहनियां, बारीक घास तथा सूखे पत्ते, साथ ही रुई, पेड़ की छाल के टुकड़े और कपड़ों के चिथड़े से बना हुआ होता है। इसका घोंसला किस किस से बना होता है, फिर मैं रिपीट करूंगी। इसका जो घोंसला होता है वो बाल से, मकड़ी के जाली से, पतली टहनियों से, बारीक घास से तथा सूखे पत्तों से, साथ ही रुई और पेड़ की छाल के टुकड़ों और कपड़ों के चिथड़े का भी प्रयोग इनके द्वारा किया जाए। इनके द्वारा मतलब किनके द्वारा, शक्कर खोरा के द्वारा। तो ये अपने घोंसले का निर्माण इसी तरह से करती है। आपके एग्जाम में कल हम एनिमल्स का टॉपिक पढ़ रहे थे, उसमें हमने देखा था कि जो बाघ होता है वो मनुष्यों से कितना गुना तेज देखता है, तो वो छह गुना ज्यादा अधिक स्पष्ट रूप से हमसे देख लेता है। लेकिन अगर आपसे पूछे चार गुना, तो चार गुना में याद रखिएगा आपका बाज, गिद्ध और ये कौन सा है आपका चील। बाज, गिद्ध और चील जो है वो हमसे चार गुना अधिक चीजों को स्पष्ट रूप से देख सकते हैं। याद रखना छह गुना मतलब बाघ, चार गुना मतलब बाज, गिद्ध और आपका चील। ऐसे भी आप लोग ट्रिक से याद कर सकते हैं, बाघ छह गुना, चूंकि बाघ बड़ा होता है तो छह में छह भी बड़ा है तो बड़ा बड़ा एक साथ और चार गुना तो छोटा एक साथ। यहीं पर लोग कंफ्यूज होते हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। छह गुना मीन्स बाघ, चार गुना मीन्स आपके तीन पक्षी होंगे, बाज, चील और गिद्ध। चलिए इनकी विशेषताओं को देखते हैं। इनकी यही विशेषता है कि मनुष्यों से चार गुना अधिक स्पष्ट दिखती है। डायरेक्ट स्टेटमेंट यही दे देता है और सवाल करता है। की पॉइंट्स जो हैं इन्हीं को आपको समझना है, यहीं से सवाल घूम फिर कर आएंगे। ये तीनों अर्थात चील, बाज, गिद्ध और बाज हमसे क्या करते हैं, चार गुना अधिक दूरी तक देख सकते हैं। शिकारी पक्षियों की तरह गिद्ध की चोंच भी, याद रखिएगा गिद्ध पक्षी के चोंच की बात हो रही है, तो गिद्ध की चोंच भी टेढ़ी और मजबूत होती है, लेकिन इनके पंजे और नाखून उनके जैसे तेज और मजबूत नहीं होती है। शिकारी पक्षी कौन है आपका? गिद्ध है। तभी इसका जो चोंच होता है वो क्या होता है, टेढ़ा और मजबूत होता है। हम चोंच के बारे में भी पढ़ेंगे क्योंकि पक्षियों का जो चोंच होता है उनसे भी सवाल आपके एग्जाम में बनते हैं। ये झुंडों में रहने वाले मुर्दा खोर पक्षी हैं जिनसे कोई भी गंदी और घिनौनी चीजें खाने से नहीं बचती है। किस पक्षी की बात हो रही है? गिद्ध की बात हो रही है। गिद्ध ऐसे है ना, इन्हें मुर्दा खोर पक्षी भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि ये क्या करती है, मुर्दों को भी खा लेती हैं और जो भी जहाँ पर गंदगी रहेगा उसे भी ये साफ कर देती हैं, सपा चट कर देती हैं। इसलिए इसे मुर्दाखोर पक्षी भी कहा जाता है और शिकारी पक्षी भी कहा जाता है। चलिए अगर हम बात करें चील की, तो जो आपका चील पक्षी होता है वो कीड़े मकोड़े, चूहे, मछलियां, गिरगिट और छोटे-छोटे पक्षियों को भी ये खा लेता है। कौन? आपका चील। अगर हम बाज की बात करें तो वयस्क जो बाज होता है उसके पंख पतले तथा मुड़े हुए होते हैं, जो उसे तेज गति से उड़ने और उसी गति से अपनी दिशा बदलने में क्या करते हैं, सहायता करते हैं। तो ये किनकी बात हो गई? ये वो तीनों पक्षियों की बात हो गई जो मनुष्यों से चार गुना अधिक क्या करते हैं, स्पष्ट रूप से चीजों को देख सकते हैं। अगला जो पक्षी है वो आपका कबूतर है। कबूतर के बारे में समझते हैं। कबूतर भी आप घर के आसपास देखते होंगे, कई लोगों को पालते हुए देखते होंगे। अगर हम कबूतर की बात करें तो ये पक्षी अपना घोंसला क्या करता है, नहीं ये कबूतर नहीं है, ये आपका कबूतर हम लोग नेक्स्ट में पढ़ेंगे। इस पक्षी की हम बात करें तो ये जो पक्षी अपना घोंसला क्या करता है, कैक्टस कांटों के बीच, इसे फाख्ता पक्षी कहते हैं। ये जो पक्षी है ना, ये कौन सा है, ये आपका फाख्ता पक्षी है। यहाँ बस फाख्ता पक्षी जो होती है वो क्या करता है, अपना जो घोंसला है वो कैक्टस कांटों के बीच तथा मेहंदी के मेड़ में बनाता है। अब यहाँ पर की पॉइंट क्या हो गया, ऐसा पक्षी जो अपना घोंसला कांटों के बीच में या मेहंदी के मेड़ में बनाता है या कैक्टस में बनाता है, ये आपके की पॉइंट्स हो गए, तो इन्हें आपको याद रखना है। अपनी इसी खास विशेषता के कारण ये क्या होता है, जाना जाता है। कौन सा आपका फाख्ता।
चलिए अगली पक्षी की हम बात करें तो अगला जो पक्षी है वो क्या है आपका? गौरैया है, जो अपने आप में क्या है, आसपास में पाए जाने वाली एक सामान्य पक्षियों में से एक है। समझते हैं गौरैया पक्षी के बारे में। ऐसी पक्षी क्या होती है, मानव के समीप कई स्थानों में रहती है और नगर बस्तियों में आम होती है। ये क्या है, आम पक्षी है, इसे हर कोई देखते आया है। अभी जो पीढ़ी है वो भले नहीं देख पा रही है, पर अभी तक हमने क्या किया है, हमने इस पक्षी को स्पष्ट रूप से देखा है। इसीलिए इसे हाउस स्पैरो भी कहा जाता है। ये क्योंकि हमारे घर के क्या होती है, आसपास होती है। यह अपना घोंसला अलमारी के ऊपर, आईने के पीछे आदि घरों में कुछ जगह पर बनाती है। कहाँ कहाँ बनाती है? ये अलमारी के ऊपर और आईने के पीछे। ज्यादातर ये जो पक्षी होगी आप नोटिस करिएगा, ये घरों पर ही बनाती है। तो ये क्या हो गई, गौरैया की बात हो गई, स्पैरो की बात हो गई। अब बात करते हैं कबूतर पक्षी की। तो कबूतर पक्षी की क्या खासियत है? ये जो पक्षी है वो अपना घोंसला क्या करता है, पुराने घरों में बनाएगा या टूटे फूटे मकानों में या खंडहर जगहों पर बनाता है। आप देखेंगे खंडहर जगह ना, वहां पर जो घोंसला दिखेगा आपको, याद रखिएगा वो किसके द्वारा बनाया गया है, ये कबूतर के द्वारा बनाया गया एक घोंसला है। तो ये एक कॉमन है, तो हमें याद रखना है। आप घरों में देखते होंगे कभी-कभी घोंसले देखने को मिलते हैं, तो ये सब कबूतर के द्वारा बनाया जाता है। कबूतर पक्षी कॉमन है जो आप लोगों ने कई बार देखा होगा। भले ही अभी अभी मैंने शायद मुझे याद नहीं है कि मैंने लास्ट टाइम कितने साल पर इसे देखा होगा। बहुत छोटी थी तब मैंने कबूतर पक्षी अपने पड़ोस के ही घर में देखा था, पर पता नहीं अभी तक मैंने तो नहीं देखा इस पक्षी को, कहाँ गया पता नहीं। कबूतर भी आसपास पाए जाने वाले पक्षियों में से एक है जो अभी हमें नहीं दिखता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। हमारा जो पक्षी का टॉपिक था वो कंप्लीट हो गया। तो आपके जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितने पक्षी से सवाल बन सकते थे वो सभी टॉपिक्स को हमने कवर किया है। क्वेश्चन भी करते चलेंगे। कल मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आज के लिए थैंक यू।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।